नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तीस वर्ष के पुरुष के पाम का आंसर करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका प्रश्न इस प्रकार है, वर्तमान में प्राइवेट जॉब में है, कुछ समय से ये गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, यूपीएससी के विषय में जानना चाहते हैं कि यूपीएससी के योग हमारे हथेली पर है कि नहीं। तो निश्चिंत रहे, आपके सारे क्वेश्चंस पे आपको उत्तर मिलेगा वीडियो के माध्यम से। और ये वीडियो इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत से लोग मुझे i.a.s, i.p.s या यूपीएससी को लेके क्वेश्चंस एराइज करते हैं, तो उन सब के डाउट्स इस वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर करने का कोशिश करूंगा। क्या आप सही काम कर रहे हैं, क्या ऐसी अवस्था आपके हथेली पर है, क्या आप जिस चीज़ के लिए प्रयासरत हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी, तो सारा कुछ का जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो उसके बाद इनके क्वेश्चंस थे हथेली पर और क्या अच्छे खराब योग बन रहे हैं, इस विषय पर जानकारी दे दीजिए। तो निश्चिंत रहे, आपके सारे क्वेश्चंस पे आपको उत्तर मिलेगा। क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या आप सही डायरेक्शन में कार्य कर रहे हैं, क्या आप नहीं कर रहे हैं, आपके लिए कौन सा डायरेक्शन सही है, सारे विषयों पर एक एक करके क्रिस्टल क्लैरिटी के साथ आपको जानकारी मिलेगी। तो यूपीएससी, यूपीएससी बहुत बड़ा, बहुत बड़ा एग्जाम है जिसको लाखों बच्चे, जिसमें लाखों बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और सिर्फ पार्टिसिपेट ही नहीं करते, बहुत मेहनत करके पार्टिसिपेट करते हैं, जिनमें कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रहते हैं अपने दिमाग से, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रहते हैं अपने भाग्य से। तो इस चीज़ पर टिप्पणी के लिए ना मैं आप लोग को अंधेरे में नहीं रखूंगा। मेहनत करने से सब कुछ हासिल होता है, बहुत उचित है आपका, लेकिन यूपीएससी जैसा जॉब नहीं। थोड़ा आपको ये सुन के थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि गुरुजी क्या बोल रहे हैं, मैं सच बोल रहा हूँ। मेहनत करके आप सब चीज़ कमा सकते हैं, लेकिन यूपीएससी जैसी नौकरी नहीं। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करने की आवश्यकता है, पहली चीज़। दूसरा, आपका लक भी बहुत बढ़िया होना चाहिए। तीसरा, ईश्वर की कृपा आपके ऊपर होनी चाहिए। ये तीन चीज़ बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप ही सोचो तीस लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं और सात आठ सौ का सिलेक्शन होना है। ठीक है, आपने बहुत से वीडियोस देखी हैं जिसमें कंपटीशन आधे के साथ रहता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट के साथ ही कंपटीशन रहता है, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट भी रहा तो चार लाख हुआ ना। मान लो पचास हज़ार ही हुआ, पचास हज़ार के साथ ही आपका एक्स्ट्रा कंपटीशन है। इसकी क्या गारंटी है कि उस पचासों हज़ार व्यक्ति में से सबसे प्रबल आपका ही भाग्य होगा? और दूसरा चीज़ है, इसकी क्या गारंटी है कि आपका भाग्य नहीं होगा? दो चीज़ें होती हैं। तो इस चीज़ को क्लैरिफाई कैसे किया जाए?
आपकी हथेली पर अगर कुछ अच्छी अवस्था बनी होगी, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, किसी चीज़ में प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, सारी चीज़ें संतुलित होंगी, तो मैं वहाँ से एक डिसीजन दे देता हूँ कि आप मेहनत करो, आपका हो जाएगा। लेकिन जिस हथेली पर कुछ प्रॉब्लम्स रहती है उसके लिए मैं डिसीजन नहीं दूंगा। मैं उनको बोलूँगा कि उसके नीचे भी बहुत जॉब होता है, आप उसको ट्राई कर लीजिए, उसमें आपका हो जाएगा। यूपीएससी में एक्स्ट्रा भाग्य के साथ साथ एक्स्ट्रा मेहनत की भी आवश्यकता पड़ती है। तो आज इस सच से मैं रूबरू कराऊंगा। बहुत से ऐसे लोग होंगे जो अपने मन में यूपीएससी को लेके बैठे होंगे, एक साल में तीन महीने पढ़ते होंगे, सात महीने सपने देखते होंगे, फिर दूसरे साल शुरू करते होंगे। उनके मन में यही ख्याल होगा कि मैं यूपीएससी करूं, मैं कुछ और एग्ज़ाम ना दूं, वो छोटा होता है, वो घटिया है, वो बढ़िया नहीं है। लेकिन अगर आपके हथेली पर वो योग नहीं होगा तो आपकी मानसिकता खराब है। बहुत से ऐसे लोगों को मैंने देखा है जो ऐसे प्रिपरेशन करके तीस वर्षों के बाद अपने ज़िंदगी पर वही काम कर रहे हैं जो एक जनरल पर्सन करता है। तो आपकी अगर सफलता आपके हथेली पर है, आपका अगर समय अच्छा है और कुछ ग्रहों में प्रॉब्लम है, तो यूपीएससी तो आपका नहीं होगा, पहली चीज़। दूसरा, उसके नीचे बहुत से अधिकारी के जॉब होते हैं, वो करो, वो प्रयास करो। अब चीज़ों को ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना करके स्पष्ट करते हैं। देखिए, जिस भी इंसान को यूपीएससी में सफलता पाना है उसके हथेली पर क्या कंडीशंस बनने चाहिए। आपकी सबसे पहले बृहस्पति पर नज़र डालनी चाहिए आपको, वो अच्छी अमाउंट में हो, क्योंकि यही आपके ज्ञान का कारक है और यहाँ पर ज्ञान की आवश्यकता बहुत पड़ती है, बहुत ज़्यादा पड़ती है। पहला तो बृहस्पति आपका स्ट्रांग होना चाहिए। सबसे मुख्य ग्रह, सबसे मुख्य ग्रह, अगर आपके हाथ पर बृहस्पति गड़बड़ है तो उम्मीद भी छोड़ दो कि आपका यूपीएससी होगा। अब आप बोलोगे गुरुजी सबका अच्छा हो कि ज़रूरी थोड़ी है, लेकिन बहुत लोगों का अच्छा होता है। उस तीस लाख आदमी में ना मिनिमम एक लाख बच्चों का तो अच्छा ज़रूर होगा। अब आप समझ लीजिए, आपकी सैटर्न अच्छी होनी चाहिए, आपकी सन मरकरी अच्छी होनी चाहिए। सन मरकरी का तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ये तो अच्छा होना ही चाहिए, ये एकदम ही अच्छा होना चाहिए। सूर्य खुद में गवर्नमेंट है, सूर्य आपको मान सम्मान तेज देता है और आप किसी प्रतिष्ठित पद पे रहते हैं, आप किसी उच्च अधिकारी पद पे रहते हैं, तो आपके शकल का, आपके बोली का, आपके विचार का, आपके तेज का बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर ये चीज़ें आप में नहीं रहेंगी तो आप तो पहुंच ही नहीं पाओगे, वो तो बातें अलग ही है, लेकिन ये चीज़ें होने अनिवार्य है, अनिवार्य जो कंपल्सन चीज़ है उसको तो मैं बताऊंगा। और आपकी मंगल जो कि आपके एनर्जी का को दर्शाती है, इसमें आपको दस घंटे से ऊपर ही पढ़ाई करना पड़ता है। कितना भी तेज आपका माइंड रहे, आपको दस घंटे से ऊपर एक साल मिनिमम पढ़ाई करना ही पड़ता है। तो आपका मंगल आपके एनर्जी को दर्शाता है, आपके स्वास्थ्य की स्थिति भी अच्छी होनी चाहिए, आपकी डेडिकेशन भी अच्छी होनी चाहिए, आपकी पराक्रम भी अच्छी होनी चाहिए। तो मंगल भी अच्छा होना जरूरी है। मैं स्पष्ट कर रहा हूँ, क्लियर कर रहा हूँ, आप ही बोलिए कि इस टॉपिक के एंड के बाद क्या डाउट्स रहा आपके मन में। आपकी चंद्रमा भी अच्छी होनी चाहिए। चंद्रमा अगर आपका खराब रहता है तो आप मेंटली इलनेस के शिकार होते हो, आप परेशान रहते हो। जब आप मेंटली इलनेस के शिकार होगे तो आप कहाँ से पढ़ पाओगे, कहाँ से क्रिएटिविटी ला पाओगे, कहाँ से चीज़ों का स्पष्ट कर पाओगे। ये भी एक बात है।
शुक्र आपका बढ़िया होना चाहिए। आप जैसा जानते हैं कि जो i.a.s है, i.p.s है या बड़े-बड़े पदाधिकारी हैं, वो लोग राजा के समान अपनी ज़िंदगी को बिताते हैं। तो शुक्र का प्रधानतम अवस्था होना आपके हथेली पर अति आवश्यक है, नहीं तो आप अपनी ज़िंदगी को वैसे नहीं बिता पाएंगे। मतलब यूपीएससी एक कंप्लीट पैकेज है आपके ज़िंदगी पर सुख का, आपके ज़िंदगी पर नाम का, आपके ज़िंदगी पर पैसे का। तो उसके लिए आपकी हथेली कंप्लीट अच्छी होनी चाहिए। सिंपल सा एक बात समझ लो आप। फिर देखिए इनके हथेली पर तीसरी, आपकी जीवन रेखा अच्छी होनी चाहिए। आपकी जीवन रेखा पे राहु लाइंस नहीं होने चाहिए, होने भी चाहिए तो एक दो हो, तीन चार हो, पर्टिकुलर जिस एज में आपका पीक पॉइंट है वहां पर तो नहीं ही होना चाहिए। अब पीक पॉइंट का संबंध ये है कि जिस एज में आपको एग्जाम देना है उसके आसपास तीन चार साल नहीं होने चाहिए। भाग्य रेखा अच्छी होनी चाहिए, इसका तो बहुत ज़रूरी है। मैं भाग्य रेखा को इसलिए तवज्जो देता हूं क्योंकि आपका कंपटीशन है ना बहुत लोगों के साथ, तो भाग्य नहीं प्रबल होगा आपका तो फिर कहाँ से आप निकालोगे, चीज़ें वहीं पर ख़त्म हो जानी है। और सूर्य अच्छा होगा तो सूर्य रेखा भी अच्छी होगी। तो ये सारे कंडीशंस आपके हथेली पर हों तो आपका यूपीएससी होगा। और सडन तरक्की के लिए आपके हथेली पर कुछ प्रोग्रेस लाइंस भी होने चाहिए। बस इतनी की ही आपको आवश्यकता है। अब आप बोलोगे गुरुजी मैंने तो किसी i.a.s का हाथ देखा है, चलिए क्वेश्चंस आपके मन में राइज हो सकता है। जैसा आप बता रहे हैं वैसे तो उसके हाथ पर नहीं है, थोड़ा मंगल दबा हुआ था, लेकिन सूर्य लाइन बहुत अच्छी थी, उस पर कुछ अच्छे इंडिकेशंस बने हुए थे, जीवन रेखा पर कंटिन्यू प्रोग्रेस लाइन थी, मंगल रेखा अच्छी थी, तो उस चीज़ को वो मैनेज कर रही है। समझिएगा, ये जो मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया ना, ये जो मैंने एक चीज़ बताया, ये अगर आपका रहे तो आप मेहनत भी करो तो आपका होना तय है। इसके उपरांत भी बहुत सी चीज़ें होती हैं। इसके उपरांत क्या होती है, मान लो आपका कोई ग्रह वीक है, उसको बैलेंस्ड करने के लिए भाग्य रेखा में उच्चतम अवस्था बन गई एकदम पीक पॉइंट पर, एकदम पीक पॉइंट पर, मतलब जबरदस्त भाग्य रेखा हो गई तो सफलता मिलेगी। जीवन रेखा पर अच्छी कंडीशंस बन गए। अगर आपकी बुध में गड़बड़ी है तो, तो ये चीज़ें बैलेंस्ड कर जाती हैं। लेकिन जो दो तीन ग्रह कंपल्सन है ना, वो तो अच्छा होना ही चाहिए। बृहस्पति, सूर्य और चंद्रमा, ये तीनों प्लैनेट्स आपके अच्छे होने चाहिए। अब इनके हथेली पर क्या चीज़ें हैं, तो देखिए आपकी हथेली पर एक नहीं बहुत नेगेटिविटी है, इसलिए मैं आपको मना कर रहा हूं, आपका समय भी बर्बाद हो जाएगा, आपको सफलता भी नहीं मिलेगी। और अभी आपकी तीस वर्ष की आयु भी है, हमारी बातें थोड़ी कड़वी आपको लग सकती है, लेकिन सच्चाई यही है। आप बाईस वर्ष के तो हो नहीं कि मैं आपको बोलूँ एक्स्ट्रा एफर्ट आप डाल दो, पाँच छः साल कर लो, या पाँच छः साल करोगे आपकी ज़िंदगी निकल जानी है। तो इसलिए मैं आपको एक सही सजेशन दे रहा हूँ। आपका पैशन है यूपीएससी को फॉलो करना, आप करो, लेकिन मेरा एक दायित्व है कि मैं आपको सही जानकारी दूं। आप अभी किसी छोटे जॉब में चले जाओ, उसके चांसेस हैं आपके हथेली पर, तैयारी करते रहो, भाग्य में रहेगा तो हो जाएगा।
लेकिन भाग्य में तो आपके उतना क्लियर व्यू तो मुझे नहीं मिल रहा है, सीधी बात है। लेकिन एक आपके मन की संतुष्टि के लिए मैंने बोला कि आपको ये मलाल ना हो कि मैंने ट्राई नहीं किया, इसलिए करो करो, कोई बात नहीं। लेकिन फिलहाल जो अचीवमेंट चाहिए आपको ना, वो ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपकी लाइफ ऐसे परेशान है और आगे परेशान ना हो, इसलिए एक सही डायरेक्शन में काम करना भी उचित है। आपके हाथ में ज़्यादा ताकत नहीं है और आप कोशिश करेंगे कि अपने हाथ से पत्थर तोड़ दे तो व्यर्थ का प्रयास है वो। समझ गए ना आप? तो देखिए आपको करना क्या, आप देखिए क्या नेगेटिविटी है। पहले तो माइंड रेखा पर थोड़ी दबाव मुझे दिख रही है, लेकिन कुछ चीज़ें क्लियर भी हैं तो वो दिक्कत नहीं आता। और दूसरी सूर्य रेखा अभी आपकी बनने वाली स्टेज है, मतलब आप बहुत दिन से प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं। यही बातें मैंने इनको फ़ोन पे भी बताई थी, अभी भी बता रहा हूँ। दो तीन है तो एक अच्छी बात है, कंसंट्रेशन तो आप क्रिएट कर लेंगे, जनरेट कर लेंगे, लेकिन फिलहाल तो आप ज़्यादा दिन आपका मेहनत कर नहीं पाए क्योंकि ये फॉर्मेशन स्टेज में है। हार्ट लाइन में काफ़ी इमोशनल नेचर है, तो इस केस में थोड़ा इंसान डिस्ट्रैक्ट होते हैं इमोशनली बहुत ज़्यादा। और सबसे बड़ी और बिग प्रॉब्लम आपके बृहस्पति को लेके है। इसको लेके बड़ी प्रॉब्लम्स आपकी ज़िंदगी पर है कि ये आपके कार्य क्षेत्र में वृद्धि करने में बहुत दिक्कत करेगा, आपको प्रयास ज़्यादा करना पड़ेगा और आपसे अगर स्ट्रांग बृहस्पति लेके कोई व्यक्ति आए होंगे तो पहले उसका हो जाएगा। तो ये बृहस्पति में दिक्कत है तो इस केस में व्यक्ति को इसके रिगार्डिंग उपाय करके ही कोई कार्य करना चाहिए। और मैंने इनको उपाय बता दिया, घरेलू ही उपाय है, वो आप कर लेना। दूसरा, इनकी और नेगेटिविटी की अगर तरफ मैं परिचय कराऊँ ना, तो ये देखिए आप, जब सूर्य रेखा पर आपके कुछ दो तीन लाइंस का कट होना तो आपको डिस्ट्रैक्ट करती है। एनर्जी से आप एक महीना पढ़ते हो, दो महीना पढ़ते हो, मैक्सिमम तीन महीना, फिर एनर्जी खत्म हो जाती है आपकी, फिर आप उसको छोड़ देते हो, लिंक टूट जाता है आपका, या आप सोचते हो मेरे से हो ही नहीं पाएगा। तो ये भी एक नेगेटिविटी है। तो इस सब चीज़ पे आप वर्क कर सकते हैं बहुत आराम से। चीज़ों को लाइटली नहीं लेना है, सीरियसली लेना है। मेरे जितने शब्द आपके लिए प्रयोग किए जा रहे हैं, मेरे द्वारा जितने शब्द आपके लिए प्रयोग किए जा, किए जा रहे हैं, उस बात को डायरी पर नोट करके आप वो काम करना शुरू कर दीजिए, आपकी सफलता तय है, एकदम तय है। तो करना क्या है, कंसंट्रेट करना है अपने माइंड को, कोशिश करना है कि ज़्यादा चीज़ें दिमाग में ना चलाऊं, कोशिश करना है कि इस चीज़ को पकड़ के रखूं कि मैं अगर अभी मेहनत नहीं करूंगा सफलता मुझे नहीं मिलेगी, और ये बातें उचित है। और फेट लाइन से भी आपकी थोड़ी धूमिल धूमिल से दिख रही है, बहुत स्ट्रांग या बहुत बली आपकी भाग्य रेखा तेरी पर नहीं है। अब आप बोल रहे गुरु जी कि इतनी नेगेटिविटी तो आपने मुझे बता दी, तो आपको सिर्फ लग रहा है कि ये नेगेटिविटी है, कुछ नेगेटिविटी नहीं है, इसको आप बहुत आराम से ठीक कर सकते हैं। विशेषकर नेगेटिविटी यही थी जिसकी वजह से मैंने आपको बताया कि इसमें चांसेस कम है यूपीएससी को लेके, लेकिन छोटे जॉब को लेके, क्लर्क लेवल के जॉब को लेके आपकी बहुत अच्छी चांसेस हैं। स्ट्रांग सूर्य रेखा, दो दो सूर्य रेखा, इससे खराब हथेली भी ना खराब हथेली वाले इंसान क्लर्क लेवल के जॉब पे चले जाते हैं। भाग्य रेखा भी ठीक ठाक ही है, मध्यम ही है, लेकिन ठीक ठाक चल रही है, तो यहाँ पर से आपको सफलता मिलेगी। <clears throat> सबसे बड़ी बात है कि बत्तीसवें वर्ष से प्रोग्रेस लाइन आपकी बहुत अच्छी है, इकतीसवें बत्तीसवें वर्ष से। तो अगर आप प्रयास करेंगे सफलता मिलने के बहुत चांसेस है, कंटिन्यू बेसिस पर दो तीन सी बन रही है। तो प्रयास करिए, क्लर्क लेवल पे हर एक एग्जाम को दीजिए, अपने मन की संतुष्टि के लिए अधिकारी का भी आप दे दीजिए, लेकिन क्लर्क लेवल के जॉब में आपको कोई दिक्कत नहीं है। मेरी बातों को अगर अभी आप समझ जाएंगे आपको सफलता मिल जाएगी, नहीं समझेंगे तो फिर दो साल के बाद हमारी बातें आपको याद आएंगी, आपको लगेगा कि मुझे उनकी बातों को मान लेना चाहिए था। क्या दिक्कत है, ज्वाइन कर लो क्लर्क में, फिर तैयारी करते रहो, कहाँ आपकी ज़िंदगी छूट गई। बहुत रिलैक्सेशंस भी आपको मिल जाएगा, बहुत बेनिफिट भी आपको मिल जाएगा, मानसिक स्थिति भी ठीक रहेगी, एक सर्टेन इनकम तो आपकी ज़िंदगी पर ज़रूर से है ना, कम से कम इस बात की तो धैर्यता आपकी रहेगी ना, क्योंकि माइंड रेखा पर दबाव है, बहुत स्ट्रांग दिमाग के तो आप है नहीं, गुस्सा ज़्यादा है और माइंड रेखा में स्टेबिलिटी कम है, तो व्यक्ति निर्णय बिना सोचे समझे ले लेते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है इन लोगों में। तो वो काम आप मत करिए, जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ उस पर कंसंट्रेट करिए, कामयाबी आपके मुट्ठी में रहेगी। तो ये इनके कुछ उपाय थे जो मैंने बताया। बाकी कंसंट्रेट करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है, सूर्य को जल देना है। और अब आप सोचेंगे कि गुरुजी कंसंट्रेट करने के लिए यही एक उपाय बताते हैं, यही एक उपाय ही है जिसको यूनिवर्सल उपाय कहते हैं, तो क्या मैं ज़बरदस्ती का कुछ भी बता दूं तब भी आपको खुशी होगी? इतना ही कर लो ना, आपको खुद फील होगा कि बहुत कंसंट्रेशन आ गया आपके अंदर। तो ये इनके हथेली पर ना और भी कुछ अच्छी अवस्था बनी है, तो अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो स्क्वायर स्पा में बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं ऐसे लोग, अपने कार्य को बड़े ईमानदारी से करना इनको बड़े ईमानदारी से लोग करते हैं और मध्य में इसका सफलता पा, सफलता को पाते हैं। मूलतः ग्रहों में स्ट्रेंथ है, तो व्यक्ति को राज्यों की प्राप्ति कम सी हो रही है, पचपन परसेंट हो रही है, जो कि बहुत है जिंदगी बिताने के लिए। अच्छे घर से गद्देदार अवस्था है, राज्यों कारक हथेली तो है, गुलाबी है, धन को अट्रैक्ट करेगी, पैसे तो कमा लोगे। एक गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए आपका थंब एलिजिबल है, इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति अच्छी है, डिजायर्स के बहुत अच्छे ही हो गए, तो व्यक्ति डिजायरेबल होते हैं, अपने काम को बड़े ईमानदारी से करते हैं। एक खड़ी लाइंस, तो व्यक्ति अपने ज़िंदगी पर जो भी अपने दम पर है, इच्छा शक्ति के, इच्छा शक्ति तो बहुत ज़्यादा है आपके अंदर। व्यक्ति किसी काम को ठानते तो ज़रूर करते हैं, और कुछ लाइंस भी है तो अंदर सेल की कमजोरी भी मुझे दिख रही है, बाकी थंब बहुत स्ट्रांग है, तो व्यक्तित्व काफ़ी शानदार है आपका, काफ़ी शानदार व्यक्तित्व है। फिर देखिए इनके तले पर समझदारी के लोग, ये भी काफ़ी अच्छी बन रही, तो व्यक्ति बहुत समझदार है, खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, समय का भी तकाजा है जो कि अभी आप खर्च नहीं कर पा रहोगे, पैसे नहीं आएंगे तो खर्च कहाँ से करोगे, लेकिन ऐसे व्यक्ति खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, नो डाउट। खड़ी लाइन सतही पर मौजूद है, तो इस केस में व्यक्ति बहुत अच्छे थे दिल से, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं। और जितनी बातें मैंने आपको बताई है ना, ये बातें आपको कोई नहीं बताएगा, सब आपके मुंह पर तारीफ करके चला जाएगा, आपको कहीं ना कहीं आपको ऐसा फील होगा कि मेरे पास तो बहुत कुछ है, मैं बहुत कुछ करूँगा, ये वो। सच्चाई से कोई रूबरू नहीं कराएगा। मैंने आपको कोई भी खर्च का उपाय नहीं बताया, एक एक रुपये का नहीं। और मैंने आपको कुछ ऑथेंटिक सी जानकारी भी दी है, आपके भलाई के लिए ही मैं सोच रहा हूँ। मैं ये सोच रहा हूँ कि आपका कामयाबी हो जाए पहले, सबसे पहले प्राथमिकता मेरी यही है, क्योंकि आपकी एज भी तो हो गई ना थर्टी ईयर्स की, वो भी तो आप देखोगे। बीस बाईस साल के तो हो नहीं कि चार साल लगा भी दो, पाँच साल लगा भी दो, ज़िंदगी आपकी इसी पटकी हुई है। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, तो हमारी बातों को आप मानिएगा ना और सोचने का प्रयास करिएगा ना, तो ये मैं आपके भलाई के लिए कह रहा हूँ। और अगर फ़ायदा नहीं आए ना तो बेकार, पामिस्ट्री बेकार। कोई तो ईमानदार व्यक्ति आपको मिला, बात मान लीजिए, समझ लीजिए, आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। नहीं समझिएगा, मेरा कुछ नहीं लीजिएगा। फिर देखिए इनके फर्स्ट फैलेंज में उभार है, तो इस केस में व्यक्ति तरक्की तो अपनी ज़िंदगी पर पाते ही पाते हैं, लेकिन सिर्फ जोश रहे ये ज़रूरी नहीं है। आपके देखिए मान लिया जाए, एक मैं एग्जांपल आपको देता हूँ। मान लीजिए इस बात पे आप पूछ बोल सकते हैं हमें कि गुरुजी आप कैसे बोल रहे हैं, लोग मेहनत करके तो बहुत आगे बढ़ जाते हैं। मैं आपकी बातों को समझ रहा हूँ, मैं आपकी भावनाओं को भी समझ रहा हूँ, मैं आपके दिल के हर एक फीलिंग्स को समझ रहा हूँ। तो एक चीज़ क्या होता है ना कि आप में बहुत जोश है, बहुत ज़्यादा जोश है, कुछ करने का डेडिकेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप में होश ही नहीं है, आपको यही नहीं पता कि आपको करना क्या है और किस डायरेक्शन में आपको करना है। कोई एक व्यक्ति है जिसको एक डेस्टिनेशन पर जाना है और कोई दूसरा व्यक्ति है उसको उसी डेस्टिनेशन पे जाना है। तो किसी ने शॉर्टकट ले लिया और कोई लॉन्ग कट से जा रहा है, तो कोई पहुंचा दो दिन में, कोई पहुंचा एक घंटे में। तो बातें सही है कि आप दो दिन में पहुंचे, और वो भी तो बातें देखोगे कि वो एक दिन में पहुंच गया, वो एक घंटे में पहुंच गया। तो यहाँ पर ना होश की भी आवश्यकता पड़ती है, इसलिए गुरु की आवश्यकता पड़ती है। आपको सही डायरेक्शन में काम करने के लिए वो प्रेरित करते हैं, समझाते हैं चीज़ों को, आप वो करो, आपको बेनिफिट आएगा, आपको वहीं पहुंचना है ना, आप वहीं पहुंचोगे। लेकिन सबकी ज़िंदगी एक जैसी नहीं होती, सबकी भाग्य एक जैसी नहीं होती। इसलिए मैं इस चीज़ को इतना समझा रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ आपका भला हो जाए, नहीं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपने पूछा यूपीएससी होगा, मैंने बोल दिया हाँ हो जाएगा, आप भी खुश मैं भी खुश, आपने मुझे पैसे दे दिए, मैंने भी आपके पैसे रख लिए हैं, क्या ज़रूरत है, जाने दो, होगा होगा, नहीं होगा नहीं होगा। यहाँ पर तो एक चीज़ ये भी होती है ना, लेकिन मैं वैसा इंसान नहीं हूँ। मैं कोशिश करता हूँ जो आपका होगा वही कराओ, ताकि आपके मन में ये फीलिंग्स तो आए किसी से मैंने संपर्क किया था, उसने मुझे सही जानकारी दी, आज मैं सही डायरेक्शन पे हूँ, सही डायरेक्शन पे काम कर रहा हूँ। कभी-कभी कुछ इंसान ऐसे होते हैं ना कि बहुत पोटेंशियल होता है उनमें, बहुत ज़्यादा, लेकिन डायरेक्शन पता नहीं होता कि किस चीज़ में काम करना है, किस जगह काम करना है। तो डायरेक्शन तो पता होना चाहिए ना आपको कि आपको क्या करना है, किस डायरेक्शन में काम करना है। अगर मेरी बातें अनुचित लग रही तो आप बताइए हमें, मैं आपको बताऊंगा। अगर मेरी बातें उचित लग रही है आपको तो कृपया करके एक लाइक कर दीजिए, मज़ा आ जाएगा।
तो बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी तो हिम्मती है, कैलकुलेटिव तरीके से अपनी ज़िंदगी को जिएंगे, नियमित रूप से ऐसे व्यक्ति अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। बुध फिंगर बड़ी है तो व्यक्ति कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी प्रबल होते हैं, इंटरव्यू में नहीं छटाओगे आप, अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाएंगे, स्पष्टता से समझा पाएंगे। इस बात का तो ईश्वर से आपको कृपा मिला है, नो डाउट। फिंगर में काफ़ी स्ट्रेंथ है तो क्रिएटिविटी अच्छी है, क्रिएटिव पर्सन है आप, क्रिएटिविटी से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं, अपने जीवन पर सफलता को भी पाते हैं। बृहस्पति, तो बृहस्पति में बहुत प्रॉब्लम और स्ट्रांग आपकी थंब, स्ट्रांग आपका मंगल, तो व्यक्ति को पारिवारिक समस्याएं तो बचपन से झेलनी पड़ती हैं और कुछ अपने एग्रेशन के नेचर की वजह से, कुछ अपने हठी नेचर की वजह से, कुछ अपने क्विक निर्णय लेने की वजह से इंसान गलत निर्णय अपनी ज़िंदगी पर लेता है। ये एकदम स्पष्ट है, ये एकदम सही है। तो कुछ आपके द्वारा भी गलत से निर्णय आपके ज़िंदगी के प्रति लिए जरूर गए होंगे। तो उस बात का आगे आपको ख्याल रखना है कि एग्रेशन में, गुस्सा में लिया हुआ हर वो निर्णय आपके लिए गलत साबित होता है, तो वो नहीं करना है आपको। एक ट्रायंगल सी बन रही है, एक पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर रही है आपके बृहस्पति पर। बाकी परोपकार वाले लाइन से दूसरे के लिए सेवा भावी तो आप अंदर है आपके नेचर। कुछ धोखा आपको ज़िंदगी के प्रारंभिक समय में मिला है जिसकी वजह से आपको काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ी होगी। ये आपके हार्ट लाइन से भी चीज़ें हमें बता रही थी। बाकी बृहस्पति यहाँ से ठीक है तो घर से बाहर का उन्नति कहीं ना कहीं अपने कार्य क्षेत्र को आप बढ़ा अवश्य पाएंगे। और ये जो कुछ लाइंस आपके तले पर दिख रहे हैं ना, ये जितने लाइंस आपके माइंड रेखा की तरफ से आ रही हैं, ये सारे इरिटेशंस के लाइन है। इसलिए मैंने कहा, प्रबलता से कहा कि आप एग्रेशन में निर्णय मत लेना। इसका एक सिंपल सा उपाय है, मेडिटेशन का सहारा लो। जब आपको गुस्सा आने लगे कंट्रोल करो। तो एग्रेशन में गलतियां करोगे बहुत बड़ी बड़ी। यहां से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती, मेहनत का फल इनको मिल जाएगा। यहां से उबार है तो नो डाउट। बाकी सैटर्न रेखा आपकी जिंदगी के लास्ट तक मौजूद है तो व्यक्ति को भाग्य का साथ जरूर मिल पाता है। घर से दूर की उन्नति, विदेश की यात्राएं या घर से दूर की यात्राएं होती हैं इनकी। शुक्र डिस्टर्ब आए तो प्रारंभिक समय रिलेशनशिप में प्रॉब्लम, वैवाहिक जीवन में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आती है। इस केस में प्रारंभिक समय में ज़्यादा आती है, 22 से लेकर 30 वर्षों तक जिंदगी पर ज़्यादा स्ट्रगल्स बना रहता है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है तो बेसिक नॉलेज तो आपकी अच्छी है, चीज़ों को समझ आपकी बहुत अच्छी है, चीज़ों का आप बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। मध्यम स्तरीय पैतृक संपत्ति का साथ, बाकी दो सूर्य रेखा आपकी बन सी रही है। तो व्यक्ति डेडिकेटेड तो जरूर है अपने काम को लेके, कम मेहनत में ज़्यादा फायदा भी मिलना है, नो डाउट। तो प्रयास करिए, जो चीज़ें मैंने बताई आपको तरक्की मिलेगी। एक प्रॉपर्टी वगैरह भी आप बना पाओगे। एक और सूर्य रेखा स्क्वायर्स आपके हथेली पर बन रहा है तो व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख भी मिलता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। उसके बाद यहां पर से भी कुछ एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग से बने हुए हैं तो व्यक्ति को मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। एक और सी बन रही है, 36 वर्ष के बाद बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। सूर्य रेखा भी 2-3 सी है, तो इसमें कुछ कंसंट्रेशन में इशूज भी आ रहे थे आपके सूर्य पर्वत को लेके, तो सूर्य को जल देना बहुत उचित रहेगा आपके लिए, इससे ये चीज़ें खत्म सी हो जानी है। और यहाँ पर से ना कुछ एक हल्का सा देखो ना, हल्का सा एक फिशनुमा बन रहा है, फिलहाल तो अभी कंप्लीट नहीं है, अगर ये बनती है तो आपको बेनिफिट कराएगी, पैसे के रिगार्डिंग बेनिफिट कराएगी। फिलहाल तो अभी इसके बारे में ज़्यादा आपको सोचना नहीं है।
फिर आपकी सूर्य रेखा प्रबल है तो व्यक्ति कंसंट्रेट कर पाते हैं अपने कार्य को लेके, ये चीज़ें स्पष्ट मैं देख पा रहा हूँ। फिर देखिए इनके सूर्य और मरकरी, ये काफ़ी अच्छे तो बुद्धि, इंसान बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, बिजनेस के प्रति भी इनका इंटरेस्ट होता है नो डाउट। और कुछ आपकी हार्ट लाइन पर ट्रायंगल सी बन रही थी, यहाँ भी देखो तो इसके डिस्ट्रैक्शंस को दूर करने हैं तो सहायक थी, बताऊंगा आगे। सूर्य बुध आपका काफ़ी अच्छा है तो बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले खड़ी लाइन्स हैं, तो पैसे तो कमा लेते हो, पैसे कमाने में तो योग अच्छे दिख रहे हैं। ऐसे व्यक्ति धन अर्जन करने में बहुत काबिल होते हैं, पैसा तो कमा लोगे। सन मरकरी बहुत बढ़िया, मंगल बहुत अच्छा एनर्जेटिक, बहुत जबरदस्त व्यक्ति एनर्जेटिक होते हैं, अपने काम को बड़े ईमानदारी और बड़े एनर्जी के साथ करते हैं, इससे तो मैं कह रहा हूँ और प्रयास करो हो जाएगा। प्रशासनिक विभाग में भी होने के अच्छे चांसेस हैं। उसके बाद देखो चंद्रमा अच्छी है तो पैसे के फ्लो बनी रहती है, जिंदगी पर कुछ यात्राएं ऐसी दिख रही हैं हमें, कुछ बड़ी बड़ी यात्राएं आपकी ज़िंदगी पर हो सकती हैं। केतु पर्वत पे हल्का सा फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन हो रहा है तो आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है। शुक्र प्रबल है तो लग्जरी का लाइफ का आपको सुख मिलेगा नो डाउट। ऐसे व्यक्ति की ज़िंदगी अच्छी बीतती है, कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाएँ, लग्जरी लाइफ का सुख तो प्रॉपरली इनको मिल ही जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं। चंद्रमा अच्छा है तो पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है। फिर देखिए शुक्र, शुक्र पे कुछ लाइन्स है जो स्ट्रेस के लाइन थे, प्रारंभिक समय पारिवारिक समस्याएं रहे होंगे, लेकिन कुछ स्क्वायर्स वगैरह भी थे तो प्रॉपर्टी वगैरह बना पाओगे। लग्जरी का सुख भी प्रबल है आपके हथेली पर, तो लग्जरी का सुख मिलेगा। शुक्र बढ़िया तो पर्सनैलिटी अच्छी होती है, शुक्र बढ़िया तो जिंदगी अच्छी बीत जाती है, तो फिर भी आपको प्रयास तो करना पड़ता है। मंगल अच्छा है तो ओवर पराक्रमी, कुछ टेंशन बाय नेचर आपके हथेली पर मौजूद हैं, तो व्यक्ति थोड़ा सोच सकते हैं, टेंशन ले सकते हैं। बाकी आपकी रेखाएं बहुत स्पष्ट हैं, मंगल रेखाएं भी अच्छी हैं, तो आयु दीर्घायु, आपकी जीवन रेखा भी अच्छी है, पचहत्तर प्लस की आयु, और आयु इतनी अच्छी है जल्दी किसी प्रकार का स्वास्थ्य का परेशानी भी इन लोगों को नहीं होता। मंगल अच्छा है तो ओवर पराक्रमी व्यक्तियां प्रॉपर्टी का सुख आप पा पाएंगे अवश्य ही। प्रारंभिक समय में काफ़ी दबाव मुझे दिखा, काफ़ी दबाव। एक बत्तीसवें वर्ष में तरक्की, उसके पहले कुछ राहु लाइन थी, तो तकरीबन 22 वर्ष की आयु से या उससे पहले से भी आप दबाव झेल रहे हैं। इंडिपेंडेंसी आपकी 22 वर्ष से आ गई, 22 वर्ष से कुछ पैसे कमाने के लिए आप प्रेरित हो गए होंगे। 32 वर्ष 31 वर्ष से अच्छी प्रोग्रेस योग है, प्रगति के योग है, बाकी कुछ प्रोग्रेस लाइन्स बनी हुई हैं। एक आपकी इकतालीसवें वर्ष में दिक्कत है, फिर आपकी पैंतालीसवें वर्ष में तरक्की, आगे भी तरक्की के योग से बने हुए हैं। तो इसके नॉर्मल उपाय मैं आपको दे दूंगा। बाकी आपकी प्रोग्रेस लाइन बत्तीसवें वर्ष से अच्छी है, प्रयास करिए सफलता मिलेगा। जैसा मैंने बताया सीधा वैसे। माइंड रेखा पर भी दबाव था बचपन से, लेकिन माइंड रेखा में एक खूबी है कि स्पष्ट रूप से चली है, तो इसमें ये जो कुछ ब्रांचेस है ना, ये थोड़े दबाव को इंडिकेट करते हैं, बट नॉमिनल। बाकी कुछ ट्रायंगल से बने हुए माइंड रेखा पर, तो ये सारे आपके माइंड के बल को इंक्रीज कर रहे हैं, तो कितना भी दबाव हो जाए व्यक्ति कंसंट्रेट कर पाता है। हार्ट लाइन में काफ़ी इमोशनल नेचर, बहुत इमोशनल है, बहुत सी बातें दिल दिमाग में चलती रहेंगी, पर इस पर भी कुछ ट्रायंगल से बन गए तो इसके साइड इफेक्ट को मार रहे हैं, लेकिन फिर भी आप इमोशनल तो हैं। पैसे कमाना है आपको, इसमें कोई डाउट नहीं है। कुछ इरिटेशंस के लाइन है, ये इरिटेशंस के लाइन्स आपके पारिवारिक मामले में काफ़ी कलह कचकच को दर्शा सकती है, तो अपने ऊपर कंसंट्रेट करने की आवश्यकता है। बाकी खड़ी लाइन्स हथेली पर मौजूद, तो व्यक्ति में बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छा है माइंड रेखा और हार्ट लाइन में, तो दिमाग के ये प्रबल होते हैं, बट कुछ डिस्ट्रैक्शंस जो कि मैं आपको फील कर रहा हूँ इसमें आपको ज़्यादा सोचने पर प्रेरित करेगी, तो ज़्यादा चीज़ों को नहीं सोचना है, कोशिश करना है कि चीज़ों को लाइटली लेने का। ये साइड डिस्ट्रैक्शंस जो है ना, ये सारे आपको ज़्यादा सोचने की तरफ प्रेरित कर सकते हैं। लेकिन एक खुशी की बात है कि माइंड रेखा स्पष्ट रूप से मुझे दिख गई, तो ये ब्रांचेस ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं कर पाएंगे। कुछ ट्रायंगल्स थे तो इसके साइड इफेक्ट को ये मार रही है। भाग्य रेखा आपकी बचपन से ही मोटी थी, बहुत क्लियर नहीं थी, आपके 22 वर्ष के बाद भी ये अच्छा फल नहीं दे रही थी, बट भाग्य रेखा था तो कुछ कुछ फल मिल रहा होगा। हल्की सी ज़िंदगी ठीक हुई होगी 28 वर्ष के बाद, और फिर अभी भी आपकी ठीक ठाक सी भाग्य रेखा चल रही है, ज़िंदगी के लास्ट तक भाग्य रेखा तो मौजूद है, तो कमाई तो आपकी होती रहेगी, बट प्रयास करना है ज़्यादा, आपको मेहनत ज़्यादा करना है। एक सूर्य रेखा सी बन रही है, दो दो बन रही है, अगर आप प्रयास करेंगे तो अच्छे पद की मिलने के चांसेस हैं। तो जो मैंने बताया उसको करें, अपने पैशन को मत छोड़ें, मत भूलें, लेकिन अभी जिसकी आवश्यकता है वो ज़रूर करें आप। एक मनी ट्रायंगल सी बन रही है लेकिन क्लियर नहीं है अभी, बनेगी तो आपको बेनिफिट कराएगी पैसे के रिगार्डिंग। फिलहाल तो पैसे जमा करने में आपको दिक्कत होता होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।